हम अंजनी सुत बजरंग बली की कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्रीराम बुलाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम अंजने सुत बजरंग बली की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई बरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भस्ते हनुमार तुम तो हो बड़े बल्ले मार हे राम भस्ते हनुमार तुम तो हो बड़े बल्ला गौत मेरे सीन शाप दिया था माता अंजनी को कहने लगे कि तुम कुमारी माता बन जाओ बोली अंजनीर स्वर ये मैं होने ना दूँगी अपने आपको एक गुफा में मैं बंद कर लूँगी किसी पुरुस को देखो ना मैं ये होगा कैसे जाएगा ये शाप तुम्हारा बिर था ही ऐसे अपने आपको एक गुफा में उसने बंद किया छोटा सा एक छित्र था बस जिसमें आए हवा हुआ है क्या फिर इससे आगे तुम्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई बरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कता सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमार तुम तो हो बड़े बल्यवार ते राम भक्ति हनुमार तुम तो हो बड़े बल्यवार मोहनी रूप जो विशनो जी ने भोले को दिख लाया काम भेग फिर भोले जी को रूप देख चड़े आया है काम भेग अब भोले जी से रोका ना जाए प्रम्हा जी ने फिर बत लाया उनको एक उपाए गुफा अंजना बैठी जिसको गवतम रिसी का साह कान में उसके डालो बिंदू जाकर भोले आओ काम भेग ये आपका तो यू व्यर्त न जाएगा कौतम रिसी का साप भी भोले सच हो जाएगा गुफा द्वार पर जाकर भोले अलग जगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम भुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़े बलवान बोले जी की अलग जो अंजना के कान पड़ी बैठी धान लगा कर थी वो सुनकर हुई खड़ी बोली अंजना जोगी मुझको बाहर ना याना भंग करना है शाप्रसी का मैंने है ठाना कहने लगे भोले है देवी हमें लगी है प्याँ पानी पीने से पहले तुम्हें मंत्र देंगे खाँ अपने कान को इस छित्र के पास मिलाओ तुम बिना तच्छिडा किसी का पानी ना पीते हैं हम कान में वो फिर अंजनी मा के वेग पढ़ाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम गुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए राम भक्ति हनुमा तुम तो हो बड़ी बल्वान ए राम भक्ति हनुमा तुम तो हो बड़ी बल्वान बोली अंजनी है जो गी ये क्या है तुमने किया सच ही हो गया साप आज जो रिसी गौतम ने दिया कहने लगे कहें अजनी इसको ना समझो सा ऐसे वैसे ना जोगी हम खुद है भोले ना होगा जो ये बालक वो बना पीर कहाएगा कौमार भी भंग तुम्हारा ना हो पाएगा राम भक्त इसे लोग कहेंगे और नाम हनुमार मत समझो ये श्राप है तुमको ये तो है वरदा भोले नात तो फिर कैलास पे लोटे ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़े बल्यार हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़े बल्यार पवन के जरिये कान से होकर ये हैं गर्ब में आये इसलिए तो बजरंगी है पवन पुत्र कहलाएं किन्तु गर्ब में पढ़ गई इनको बानर की छाया इसलिए तो बानर जैसा रूप इन्होंने बनाया पजपन से ही हुए है ये तो बड़े बीर बल्यार बोले जी ने जैसा कहा था रखा नाम हनुमार देखके एक दिन आस्वान में लटक रहा बलला उड़कर पहुँच गए बजरंगी ऐसा किया कमार समझ के भल वो सूर्यदेव को निगल ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हे स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भरत्य हनुमार तुम तो हो बड़ बलवार सूर्यदेव को जो निगलातो हुआ गोर अंधिकार सारी ही स्रिष्टी में मच गई फिर तो हाहा का सारे देवी देव तभी तो होने लग व्याकुल हनुमत निगल गए सूरज को समझ के मीठा फल भोए कत्रित वो हनुमान के पास में फिर आए बाहर निकालो सूर्यदेव को रहे है समझाए जित्नी बालक की तरहाना मान रहे हनुमान क्रोध में भरकर इंड्र देव ने बच्च लिया है ता बच्च प्रहार से हनुमान मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़ बरवान ही राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़ बरवान फिर तो पवन देव ता आये सुत का जानने हाई ये क्या किया है इंद्र देव वो हुए क्रोध सेला छोटे छोटे पालक पे कर दिया वज्र प्राहा मेरा भी अब क्रोध देख लो तुम और ये संसा इंद्र देव ने फिर तो दिखाया उनको अपना तो सब हुए व्याकुल पवन देव ने लिया पेक को रो सास भिलेना सब का फिर तो हो गया था दुसरवा प्रह्माजी फिर पवन देव से बोले हाथ पसाओ हनुमान की वज्जदेह प्रम्हाजी बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई वरति समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान वज्जदेह का प्रम्हाजी ने दिया उन्हें वर्दान सुर्य देव हनुमान के मुख से फिर आए हैं बाहर हुआ उजाला सब देवों ने बोली जय जय कार खेलत खेलत फिर वो एक जंगल में आते हैं रिसी मूख के पुत्र देख उनको डर जाते हैं उचल कूद फिर उन्हें देख कर करने लगे हनुमान रिसी मूख से करी सिकायत फिर बच्चों ने आओ रिसी मूख के साप से वो बल अपना भुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बलमान किस किंधा परवत पर फिर तो हनुमान आएं वानर राज सुक्रियूने से नामे लियां मिलाएं राजा तसरत के घर जन में पुर्सों तमस्रीरां खुसी मनाएं नगरी सारी हो रह मंगलगां बोले वाल रूपी दर्सन राम के चाहते हैं इसलिए हनुमान को अपने पास बुलाते हैं बोले तुम बानर बन जाओ और मैं बनू मदारी वाल रूपी राम छबी दोनों देखेंगे जारी बन के मदारी आयोध्या में वो खेल दिखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान ही राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चर्चा छिडी अयोध्या में एक आया अजब मदारी वानर का वो खेल दिखाए देखे नगरी सारी पुर्सोतम स्रीराम खेल को देखन चाहते हैं राजा दसरत फिर उनको महलों में बुलाते हैं बोले ने फिर बजरंगी संग ऐसा खेल दिखाए बोले राम ये वानर तो है मेरे मन को भाया ये वानर तो मैं रखूंगा बोले है स्रीराम माने ना स्री राम तो लेकिन रूठ ही जाते हैं पावन कता सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कता सुनाते हैं हे राम भक्त्य हनुमार तुम तो हो बड़ बल्वार राजा तस रथने फिर तो है वानर कई मगाए माने ना स्री राम वही तो बानर लेना चाहे अपने मंत्री को राजाने खोजन है भेजा खोजत खोजत आये मंत्री परवत किस किंधा वानर राज सुक्रिवन आकर उनको सीस जुकाया बुला लिया हनुमान उनके संग में अयोध्य पठाया भक्त और भगवान का फिर तो ऐसा मिलन हुआ फिर बोले स्री राम हम ये लीला रहे दिखाओं अब तुम जाओ हनुमान हम बनवास को आते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई वरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चोदाह वरस को सिरी राम जब आए हैं वनवान बलिवद करके सुक्रियों से फिर किये मित्र ताखा सीता मा की खोज में निकली सब वानर सेना लंका जाने के लिए हैं हनुमान को चुना सिरी राम की आग्या लेकर ऐसी भरी उडारी सौयों जन का सागर लांगा और लंकिनी मारी सीता माता को जागर के किया है फिर पेडा बाग उजाणा और अच्छे का कर दिया काम तमाओ सोने की लंका को जला के राख बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमा तुम् तो हो बड़े बल्वाँ मना किसे तू फिर कर दी है लंका नगर चढ़ाई डटे रहे स्री राम के संग में जब भी मुसीबत आई अपनी गदा से जाने कितने दानों मारे हैं स्री राम के बोल रहे मुख से जैकारे हैं लखन लाले और मेगनात में युद्ध हुआ भारी मेगनात ने जब लक्षमन को सत्ती थी मारी सुर्योत ऐसे पहले जाकर संजीवन लाएं भरत समान राम प्रभु ने भाई बत लाएं राम प्रभु तुमें कुछ हो करके गले लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बल्यान लंका विजय कर लोट सभी जब योध्या आते हैं सिरी राम ने सबको ही उपहार भी बाटे हैं मोती की माला हिस्से में आपके आई हैं तोड़ी मोती माला ता तो तले चबाई हैं लंका पती विभीशन ने फिर कह दी ऐसी बार तोड़ी मोती माला आखिर है बानर की जाग इतने कीमती मोती तुमने क्यों विखराए हैं क्या हिरतै में तेरे भी सी आराम समाए हैं फाड के सीना सी आराम का दरस कराते हैं पावन कथा सुनाते हैं पाई भरत समान जिने सी आराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़ बल्यों वीरों के हैं वीरे ये अपने महभीर हनुमान तुम तो हो बड़ बल्यों वीरों के हैं वीरे ये अपने महभीर हनुमान राम भक्त हैं बड़े निराले गुले और बल्यों स्री राम की आग्या चासत पालन है करते भूत पेते और दुर्जन दुष्ट भिनाम से ही डरते हे बजरंग बली रखना हम पे किरपा की छाया डी अस पालन सुमर सारता तेरा ही गुन गाया हंस राजरे लहन ने बनाया सोनोटिक चैनल सुने का जो भी इस गाथा को होंगे काम सफ़र पोजी सुरेस से लाखों भक्त भिसी से जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बर्वान